जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty and BankNifty में और आज के लिए क्या व्यू था, क्यों 3 पीएम पे हम लोगों को सेलिंग का प्रेशर आज जो है वो देखने को मिला, आ, कल हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, अमेरिकन मार्केट्स किस तरीके से स्टैक्ड अप है, क्या कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आज अमेरिकी बाज़ारों में आने वाले हैं, सब चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक एम रखते हैं हम लोग लगभग 4000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए आप ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे ग्लोबल मार्केट्स की, तो देखो ग्लोबल मार्केट्स तो इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकते। मतलब अब इससे बेहतर अगर आप ग्लोबल मार्केट मेरे से मांगोगे या फिर अमेरिका से भी मांगोगे तो वो आपको नहीं दे पाएगा भाई, क्योंकि ज़बरदस्त जो है वो ग्लोबल मार्केट इस वक्त बने हुए हैं। डाउ फ्यूचर्स एक बार के लिए नेगेटिव आए थे, देन दोबारा से पूरे पॉजिटिव हुए और 150 पॉइंट ऊपर डाउ फ्यूचर्स इस वक्त दिखाई दे रहे हैं। नैस्डैक फ्यूचर्स लगभग तीस चालीस पॉइंट ऊपर दिखाई दे रहे हैं। यूरोपियन मार्केट्स डेढ़ से सवा परसेंट के आसपास जो है वो मजबूत जो है वो दिखाई दे रहे हैं। तो हर जगह हरियाली है, बस अपने मार्केट में दिक्कत है। अब वो एफ आई सेलिंग बोल लीजिए या फिर इंडेक्स को रोक के रखने की सेलिंग बोल लीजिए, क्योंकि आखिरी में जो फॉल आया ना, जस्ट लुक एट this, ये जो फॉल आया हम लोग कहाँ पर थे, लगभग 16,950 के आसपास जो है वो क्लोजिंग हुई, बट प्रोविजनल क्लोजिंग कहाँ हुई है? प्रोविजनल क्लोजिंग हुई है 16,985 के आसपास, मतलब 30-35 पॉइंट ऊपर। BankNifty में अगर आप देखो तो हम लोग क्लोजिंग के वक्त कहाँ थे, 39,280 के आसपास। प्रोविजनल क्लोजिंग कहाँ हुई है, लगभग 150 पॉइंट ऊपर 39,430 के आसपास। फाइनेंशियल Nifty देखिए, फाइनेंशियल Nifty में हम लोग कहाँ पर थे, उनतालीस हजार, सत्रह हजार पाँच सौ पचास के आसपास। क्लोजिंग कहाँ हुई है, लगभग 70 पॉइंट ऊपर 17,616 के आसपास। अब इससे क्या है, इससे अगर रात को अमरीकी बाजार कोलैप्स नहीं करते हैं, और मैं कोलैप्स सिर्फ वर्ड एक बढ़ा चढ़ा के बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूं, I am talking seriously कि अगर अमरीकी बाजार कोलैप्स नहीं करते और हमें एक बड़ा गैप डाउन देखने को नहीं मिलता है, फ्लैट भी हम लोग ओपन हो जाते हैं, तो जो लोग पुट होल्ड करके गए थे उनकी बैंड बजने वाली है भाई, क्योंकि पुट के रेट इतने ज़बरदस्त तरीके से कम होंगे जिसकी कोई हद नहीं है। वो आपको थोड़ा एंड में दिख गया होगा, पुट के रेट बढ़ने बंद हो गए होंगे, वो आप उस तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं। और ऑनेस्टली मेरे को एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि 3 पीएम पे इस तरीके का मूव आएगा। और अगर आप वो देखते हैं ना हीट मैप Nifty का या BankNifty का, तो उसमें भी आपको एक चीज़ क्लियर दिखाई दे रही थी कि Nifty के हीट मैप में 40 स्टॉक पॉजिटिव थे, केवल 10 स्टॉक्स पे कॉन्सेंट्रेटेड सेलिंग जो है वो करी जा रही थी मार्केट को डाउन रखने के लिए। अब वो किसके द्वारा करी जा रही थी, क्यों करी जा रही है, we don't know, वो अपने को अब कल ही देखना पड़ेगा भाई, और आज रात को देखना पड़ेगा कि अमेरिकी बाजार सही में कोलैप्स करते हैं, गैप अप सस्टेन नहीं करता है, या क्या चीज़ें जो है वो बनती हुई दिखाई देती हैं। बट हाँ, एक चीज़ तो क्लियर है, चीज़ें उतनी बेहतर जो है वो Nifty में अब दिखाई नहीं दे रही है कंपेयर टू जो कल दिखाई दे रही थी। बट हाँ, ये जो मूव आया ना डाउन साइड का, ये एक ट्रैप था, क्लियर कट ट्रैप था। स्पेशली एंड में जिस तरीके से मूव आया वो पुट राइटर्स को लुभाने के लिए था। और अगर हम पुट कॉल रेशियो में भी देखते हैं, पॉइंट सेवन सिक्स का पुट कॉल रेशियो Nifty का हो गया, पॉइंट नाइन फाइव जो एक टाइम पे था, आखिरी आधे घंटे में 20 basis point put call ratio घटना पॉजिटिव है बाजार के लिए, Nifty के लिए पॉजिटिव है। BankNifty का पॉइंट सेवन थ्री है। BankNifty में दिक्कत है उनतालीस पाँच सौ का कॉल राइटर, जब तक ये कॉल राइटर नहीं हटेगा, इसका लेवल भी मैं बताऊंगा कौन सा लेवल होगा जिसके ऊपर ये कॉल राइटर हट सकता है, तब तक दिक्कत जो है वो बनी रहेगी। तो सबसे पहले Nifty से हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं जो मैं स्कैल्प करता हूँ, चाहे एक रुपये का अपना लॉस होता है, तीन चार रुपये का प्रॉफिट होता है, क्योंकि आज तो इसी टाइप के स्कैल्प मिल रहे थे भाई। मार्केट इतना ज़बरदस्त वो था ना, रेंज बाउंड था, ज़बरदस्त वॉलेटाइल था, ऊपर बेचो नीचे खरीदो, ऊपर बेचो नीचे खरीदो, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन बहुत ज़्यादा फेलियर्स हो रहे थे। तो हमने कुछ लॉसेस देखे, कुछ प्रॉफिट्स हम लोगों को देखने को मिले तीन चार पॉइंट के, तो बहुत छोटे छोटे स्कैल्प अपने को देखने को मिले। आज का दिन बड़े टारगेट्स का था ही नहीं, ठीक है, बड़े टारगेट्स का आज का दिन था ही नहीं, और वही हम लोगों को देखने को मिला है। तो ये चीज़ है, अगर आप चाहते हैं इस टाइप के स्कैल्प्स करना या फिर इस टाइप का एनालिसिस जानना और इंपॉर्टेंट लेवल्स अपडेट करना, क्योंकि सुबह सुबह मैंने लेवल्स आप लोगों को अपडेट किया गए थे। सत्रह हज़ार पच्चीस चालीस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया, इसके ऊपर ही बाइंग मोमेंटम आएगा, इसके ऊपर गया साठ पॉइंट आपको मिले नहीं मिले नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। उनतालीस पाँच सौ पच्चीस पाँच सौ पचास इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया, इसके ऊपर निकला मोमेंटम आएगा, ये लिखा था आपको सुबह, डेढ़ सौ पॉइंट का मोमेंटम आपको उनतालीस सात सौ तक मिला इसके बाद। तो ये चीज़ें हैं, ये लेवल्स आप जो है वो चेकआउट कर सकते हैं, किस तरीके से काम करते हैं वो मैं आप लोगों के साथ फ्री में शेयर कर देता हूँ भाई, कोई पेड सर्विस वगैरह कुछ नहीं है। You can always join our Telegram group, ठीक है। अब कल के लिए क्या है, Nifty की अगर हम बात करते हैं, मेरे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है कल के लिए भी। पहले तो देखना होगा ग्लोबल बाजार कहाँ पे खुलते हैं। अब ग्लोबल बाजार कहीं भी खुल जाए उसके बावजूद भी अगर मार्केट कल सत्रह हज़ार साठ के ऊपर सस्टेन करता है तो ही मैं बाय करूंगा। सत्रह हज़ार साठ के जब तक नीचे है तब तक मेरा जो कॉन्टेक्स्ट बोलते हैं वो नेगेटिव ही रहेगा, बाउंस पे सेलिंग आएगी, क्योंकि सत्रह हज़ार पचास साठ के ऊपर अगर ये बाजार कुछ इस तरीके का एन पैटर्न बना के ऊपर जाता है, ब्रेकआउट देता है, then I will buy it. Target मेरे जो होंगे वो मेरे को एटलीस्ट एटलीस्ट 17,150 तक की जगह मेरे को Nifty में दिखाई देती है। ऑन the down side में शॉर्ट मेरे को कब करना है? शॉर्ट मैं तब करूंगा जब ये वाला स्विंग है ना, ये वाला स्विंग 16,900 का ये टूटेगा। 16,900 के नीचे अपने को शॉर्ट करना है, सिंपल है। 16,900 के नीचे अपने को शॉर्ट करना है। टारगेट अपन जो लेके चलेंगे that would be around 16,830 का, ठीक है, ये अपने को ध्यान में रखना है। BankNifty की बात कर लेते हैं। BankNifty की अगर हम बात करें तो इसमें एक इंपॉर्टेंट लेवल अब आपके लिए है जो कि बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है, वो है 39,700 का। 39,700 का लेवल बहुत क्रिटिकल है। इसके ऊपर मार्केट अगर सस्टेन करता है तो बड़ी शॉर्ट कवरिंग का जो है एक ट्रिगर जो है वो हमें बनता हुआ दिखाई दे सकता है मार्केट्स के अंदर। तो 39,700 आपके लिए एक बहुत क्रिटिकल लेवल है जो आपको फोकस में रखना है। मिड पॉइंट लेवल जो आपको थोड़ा ध्यान में रखना है दैट इज अराउंड 39,575 का। ये एक मिड पॉइंट लेवल है, ये अपने को थोड़ा ध्यान में रखना है। इस लेवल के आसपास जो है आपको प्ले करता हुआ देखने को मिलेगा। डाउनसाइड का लेवल जहां पे मार्केट बंद हुआ है उसी के आसपास है, दैट इज अराउंड 39,200। 39,200 के नीचे ही अपने को फ्रेश शॉर्ट करना है, अदरवाइज इन लेवल्स के साथ आप प्ले कर सकते हैं। और बाकी इंपॉर्टेंट लेवल्स सुबह मैं अपडेट कर देता हूँ टेलीग्राम ग्रुप पे, तो उसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनेंशियल Nifty की बात कर लेते हैं, कल इसकी एक्सपायरी भी है। मूव आज कुछ नहीं था, सेकंड हाफ में कुछ मूव मिला, बट वही है, बट बंद ऊपर हो गया तो पुट्स वैसे ही उधड़ जाएंगी। तो अब देखना होगा कि हम खुलते कहाँ हैं सबसे पहले, बट मेरे लिए अभी भी ये जोन बहुत क्रिटिकल है। 690 से लेकर 715, 710 मैं एक रख देता हूँ, ठीक है, 615, 690 से लेकर 710, ये आपको जो है ध्यान में रखना है। इस जोन के ऊपर निकलेगा बाजार, बहुत अच्छी तेजी जो है वो पकड़ सकता है, और बहुत अच्छी तेजी से मेरा इन द सेंस है एटलीस्ट यहां तक के स्विंग हमें बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। दैट इज 17,810 का लेवल मेरे को बहुत आराम से बनता हुआ दिखाई दे सकता है। ये अपने को थोड़ा फोकस में रखना चाहिए, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज जो अपने को ध्यान में रखनी है वो ध्यान में रखनी है ऑन द डाउन साइड में, वो है 17,540 का लेवल। जब तक ये लेवल टूटता नहीं है तब तक शॉर्ट नहीं बनेगा। इस लेवल के नीचे ही अपने को शॉर्ट करता हुआ दिखाई देगा मार्केट, और उसके बाद हम लोग इस स्विंग तक जो है वो आ सकते हैं, दैट इज 17,400 का स्विंग जो अपने को ध्यान में रखना है। तो ये स्विंग लेवल्स आपको ध्यान में रखने हैं जिनके ऊपर अभी आपको जो है वो फोकस करके चलना है। ग्लोबल पिक्चर अच्छी है, बट देखते हैं यार अपने मार्केट में एफ आई कब तक शॉर्ट करते रहते हैं और किस न्यूज़ बेस के ऊपर वो लोग शॉर्ट करते रहते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।